प्यारा मेट्रिक फंक्शन आप लोगों करके ही जाना है बहुत इंपोर्टेंट है कि है कई काई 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 कर पूरा डिफ्रेंसेशन करके जा रहे हैं लेकिन जो पाच इंपोर्टेंट टॉपिक्स है वह आप आप लोगों करके जाओगे तो आपका डिफ्रेंसेशन जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो पहला टॉपिक जो हमारा पैरामेट्रिक फंक्शन एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है और यह एक बार आप लोगों को जरूर पूछता है थीटा और एक्स की वैल्यू दी रहेगी मतलब क्या बोलेंगे सेकेंड डी स्कूरर वाइपॉन डी स्कूरर फाइंड करो वेर थीटा इस इकोल सु जीरो या तो सेकेंड ओडर डिरेटिव पैरामेट्रिक फंक्शन के फॉर्म में भी आता है अगर सिफ पैरामेट्रिक फं या तो अलग से पूछें या तो 2nd order डरेटिव में आप लोगो पैरामेट्रिक फंक्शन लगाना पड़े लेकिन पैरामेट्रिक फंक्शन आप लोग को करके ही जाना है बहुत इंपोर्टेंट है 2nd order डिरेटिव में भी पूच सकता है अकेले भी पूच सकता है ज्यादा बोलता है कि dx by d theta हम लोग को मिला तो sin का derivative क्या होगा cos theta फिर अगर हम लोग को इदर को y is equal to हम लोग को जो है वो cos theta दिया हुआ है तो हम लोग क्या करेंगे with respect to theta इसको differentiate करेंगे तो क्या है कि अधर minus sin theta और actually हम लोग क्या find करना रहता है हम लोग को dy by dx find करना रहता है तो dy by dx के हम लोग क्या करेंगे कि dy by d theta upon dx by d theta इस type के function को जो हम लोग बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं parametric functions बोलते हैं फिर आते हैं derivative in logarithmic form ठीक है derivative हम लोग को मालूए कि trigonometric form में होता है exponential form में होता है algebraic form में होता है लेकिन जो सबसे यादा उन सब में जो सबसे ज़्यादा important है वह logarithmic form में पूछते हैं तो बहुत ज़्यादा important होगा तो उसको आप लोग जरूर ध्यान रखो कि लॉक के फॉर्म में जरूर पूछ सकते हैं अब आते फिफ्ट वाले पर जो की और tan to theta इनके उपर जो बेस्ट है जो आपने किया था कि tan to theta का फॉर्म ला क्या है वन माइनस ट स्कूरर अपन प्लेस ट स्कूर सब्स्टिटूट करते हैं हम लोग तो वह सारे टाइप की जो question है यह बहुत ही rarely asked question है लेकिन जो स्टार्टिंग की जमान यह खास करकि यह दो बहुत ही important है second derivative parametric form के साथ और starting HR तो बहुत ही जादा important है अगर आप लोग ने बहुत से बहुत यह past topic कर दिया आपका differentiation का पूरा MSC CD का topic complete हो जाएगा और बाकी सारी चीज़ा आपको बिलकुल भी touch करने की ज़रूत नहीं है और आपका differentiation बहुत अच्छे तरीके से हो पर इस same username आप लोग को TikTok पर मल जाएगा यहाँ पर हम लोग MSC CD के tricks प्रवाइड कर रहे है और MSC CD के वीडियो इस channel पर आते रहेंगे यहाँ पर हम लोग MCQ solve करते रहे है ठीक है तो बस यह रह इतना ही कहना था thank you for watching the video